आशा है आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है विजय कुमार झा और स्वागत है आपका Commerce Magnet channel पे। पिछले क्लास में हम लोग logical reasoning का पार्ट ए किए थे, जिसमें बहुत सारे टॉपिक हम लोग कवर किए थे, Indian logic, उसके बाद आर्ग्यूमेंट, ये सारी चीज़ें हम लोग कवर किए थे पिछले क्लास में। तो जो भी चीज़ें बची हुई है वो हम इस क्लास में करने की कोशिश करेंगे और दो पार्ट में, पार्ट ए हो चुका है और ये पार्ट बी है, दो पार्ट में पूरा का पूरा logical reasoning रिवाइज होगा। ठीक है, तो इस पार्ट में हम जो भी चीज़ें बची हुई है logical reasoning की, वो सारी की सारी चीज़ें इस पार्ट में हम लोग कवर कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग Hetvabhas से। Hetvabhas का मतलब क्या होता है? हेतु का आभास। जब हम लोग अनुमाना पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हम लोग चर्चा किए थे कि जा रहे हैं और धुआं दिखा, धुआं दिखा तो हम लोग अनुमान लगाए कि अच्छा आग लगा होगा, है ना। तो धुआं क्या है? हेतु है, मिडिल टर्म है। तो वो मिडिल टर्म का जो आभास होता है ना, तो उसी को Hetvabhas बोलते हैं। यानी कि हमारे, अम, अनुमाना में किसी भी प्रकार की गलतियां, किसी भी प्रकार की एरर, किसी भी प्रकार की मिस्टेक, तो वो जो मिस्टेक है, वो जो गलती है, वो जो एरर है, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग? Hetvabhas बोलते हैं। कह सकते हैं हम लोग अनुमाना की फैलसी, है ना। Hetvabhas को क्या बोलेंगे? अनुमाना की फैलसी, है ना। अब एक एक करके हम लोग जो है इसके काइंड्स देखने की कोशिश करते हैं, कितने प्रकार की ये फैलेसी होती है, Hetvabhas कितने प्रकार की होती है। सबसे पहला है सभ्य विचारा, ठीक है, डिविएशन। दूसरा है विरुद्धा, कॉन्ट्राडिक्टरी। तीसरा है असिद्धा, नॉट प्रूव्ड। चौथा है सत प्रतिपाका, हैविंग एन एंथेसिस, ठीक है। और पांचवा क्या है? बाधिता, अपोज्ड बाय अनदर स्ट्रांग प्रमाणा। ये पांच प्रकार है किसके? Hetvabhas के। एक एक करके detail में देखने की कोशिश करते हैं और बिल्कुल अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है Hetvabhas से, तो इसलिए बहुत ध्यान से जो है ना एक एक टर्म को समझने का प्रयास करिएगा। सबसे पहले देख लीजिए सभ्य विचार, इसको हम fallacy of irregular middle भी कहते हैं। अच्छा, इरेगुलर मिडिल क्यों कहते हैं इसको हम? fallacy of irregular middle क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका जो मिडिल टर्म है ना वो रेगुलर नहीं रहता, यानी कि फैलेसी जो होती है वो मिडिल टर्म में यहाँ पे होती है। अब यहाँ पे देखिए, क्या है लिखा हुआ। एग्जाम्पल देखिए, ऊपर वही चीजें लिखी गई है जो हम बताए हैं। ऑल बाइपेड्स आर रैशनल, ये एग्जाम्पल है। पहला प्रीमाइसेज हो गया ऑल बाइपेड्स आर रैशनल। दूसरा प्रीमाइसेज क्या है, स्वान आर बाइपेड्स, और उसका अर्थ निकाला गया कि स्वान आर रैशनल, ठीक है, ये दिया हुआ है। बाइपेड्स मतलब होता है दो पैर वाला, और रैशनल मतलब क्या होता है, समझदार, है ना। तो पहला जो प्रीमाइसेज है उसमें ये लिखा गया है कि जितने भी दो पैर वाले होते हैं ना वो रैशनल होते हैं, समझदार होते हैं। और दूसरा प्रीमाइसेज क्या है, स्वान भी दो पैर वाला है, तो इसका निष्कर्ष क्या निकाल लिया गया, स्वान भी क्या होगा, रैशनल होगा, समझदार होगा। तो क्या स्वान समझदार होता है इंसानों की तरह? इंसान तो दो पैर वाले हैं, समझदार भी होते हैं, लेकिन क्या जितने भी दो पैर वाले हैं सबके सब रैशनल हो जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, है ना। तो यहाँ पे बाइपेड्स जो है वो क्या है, मिडिल टर्म है, और ये मिडिल टर्म जो है वो रेगुलर नहीं है, इरेगुलर है। कैसे? क्योंकि जब ये मनुष्य के साथ उपयोग होगा, जैसे कि मैन के साथ उपयोग किया जाएगा इसका, बाइपेड्स का, दो पैर वाले का, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, रैशनल है मनुष्य। लेकिन जब इस बाइपेड्स का यूज स्वान के साथ किया जाएगा तो ये रेगुलर नहीं होगा, इरेगुलर हो जाएगा, because swan are not rational. तो इसीलिए इसका जो मिडिल टर्म है वो क्या है, इरेगुलर हो जाएगा, है ना। तो ये पहला फैलेसी है सभ्य विचारा, जिसका मिडिल टर्म क्या होता है, इरेगुलर होता है, ठीक है। दूसरा हम लोग देखने की कोशिश करते हैं विरुद्धा। बहुत आसान है विरुद्धा, इसको हम कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल कहते हैं। अच्छा, कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल इसीलिए कहते हैं इसको क्योंकि इसका जो मिडिल टर्म है ना वो क्या करता है, कॉन्ट्राडिक्ट करता है। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, sound is eternal because it is produced, ठीक है। अब इसका जो मिडिल टर्म है वो क्या होगा, कॉन्ट्राडिक्ट करेगा, बिकॉज के बाद जो भी आएगा ना वो क्या हो जाएगा, वो मिडिल टर्म हो जाएगा, ठीक है। बिकॉज के बाद आने वाले जो भी है वो क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म हो जाएगा। तो बिकॉज के बाद क्या है, प्रोड्यूस्ड आ रहा है, तो प्रोड्यूस्ड क्या हो जाएगा यहाँ पे, मिडिल टर्म हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए साउंड इज इटर्नल, इटर्नल मतलब क्या होता है, अनंत, है ना, जो हमेशा रहेगा, ये सही है। उसके बाद बोल रहा है क्योंकि यह प्रोड्यूस्ड होता है, क्योंकि ये इसका उत्पादन किया जाता है। अच्छा, जो भी प्रोड्यूस की जाती है जो भी चीजें वो तो खत्म होगी, है ना, जिसका भी प्रोडक्शन हुआ है तो वो तो खत्म होगा ना, आज हो कल हो, लेकिन खत्म तो होगा ही वो। लेकिन साउंड क्या है, इटर्नल है, तो साउंड की इटर्नलिटी जो है वो प्रोड्यूस से प्रूव नहीं हो रही है, यानी कि इटर्नल जो शब्द है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है प्रोड्यूस को।
ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रोड्यूस मिडिल टर्म है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है किसको, इटर्नलिटी ऑफ साउंड को। तो इसीलिए इसको बोलेंगे कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल। यहाँ पे मिडिल टर्म क्या होगा, कॉन्ट्राडिक्ट करेगा, बिकॉज जो भी चीजें इटर्नल होगा वो तो हमेशा रहेगा, उस प्रोड्यूस नहीं होगा, है ना। तो ये चीजें हो जाएगी। तो ये दूसरा फैल, ये फैलसी था अनुमाना का, Hetvabhas था, जिसको हम बोलते हैं विरुद्धा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हो जाएगा, सत प्रतिपाका और द इन्फरेंसली कॉन्ट्राडिक्टेड मिडिल। अब ये क्या होता है, यहाँ पे क्या होगा, इन्फ्रेंस निकालने के बाद जो है ना वो कॉन्ट्राडिक्ट करेगा। यहाँ पे दो एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको पढ़ भी लेते हैं थोड़ा सा। वह ना हेतु which is advance to establish a particular sadhya in an inference is validity validly contradicted by an another hetu which proves to non existence of sadhya. एक जो हेतु है वो एग्जिस्टेंस ऑफ साध्या को बता रहा है और दूसरा जो हेतु है वो नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ साध्या को बता रहा है। ठीक है, दो यहाँ पे एग्जाम्पल है और दो हेतु निकल के आएगा। देखिए यहाँ पे पहला example, sound is eternal. Sound क्या है, इटर्नल है, बिकॉज इट इज ऑडिबल। ये पहला हो गया है ना, साउंड क्यों इटर्नल है, अनंत है, क्योंकि वो क्या है, ऑडिबल है। और is validly contradicted by another inference, है ना। अब दूसरा एग्जाम्पल में दूसरा इन्फ्रेंस निकल रहा है, sound is non eternal because it is produced like a pot. पहला में बोल रहा है कि साउंड क्या है, इटर्नल है क्योंकि वो ऑडिबल है, और दूसरा में बोल रहा है कि साउंड क्या है, नॉन इटर्नल है क्योंकि वो प्रोड्यूस्ड होता है एक पॉट की तरह। तो यहाँ पे पहला जो है हेतु, यहाँ पे देख लीजिए बिकॉज के बाद क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म हो जाएगा। तो पहला जो ऑडिबल है वो क्या कर रहा है, प्रोड्यूस को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। पहला सेंटेंस का जो मिडिल टर्म है वो दूसरे सेंटेंस को क्या कर रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे इन्फ्रेंस जो निकला है, पहला का इन्फ्रेंस क्या निकला है, इटर्नल है तो ऑडिबल है, है ना, तो ऑडिबल क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म। और दूसरा का इन्फ्रेंस क्या निकला है, प्रोड्यूस्ड लाइक अ पॉट, है ना। तो यहाँ पे पहला का इन-, जो मिडिल टर्म है दूसरे के मिडिल टर्म को क्या कर रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। Here the middle term of the first sentence, first inference audible is contradicted by the middle term of the second inference produced. So ये क्या हो जाएगा, सत प्रतिपाका और द इन्फ्रेंसली कॉन्ट्राडिक्टेड मिडिल। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हो जाएगा? असिधा। असिधा भी बोलते हैं इसको हम, और नॉट प्रूव्ड भी बोलते हैं, अनप्रूव्ड भी बोलते हैं, ठीक, ठीक है, जिसको प्रूव किया ही ना जा सके, है ना, ऐसा Hetvabhas, ऐसा जिसको प्रूव ना किया जा सके, है ना, अनप्रूव्ड मिडिल हो जाता, हो जाता है। अब जो चीजें है ही नहीं उसको आप प्रूव कैसे करिएगा? जिसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है उसको कैसे प्रूव किया जाए, है ना। Let us an example, sky lotus is fragrant. बोल रहा है स्काई लोटस क्या है? फ्रेग्रेंट है, यानी कि स्काई लोटस की खुशबू बहुत अच्छी होती है। हम, ए, जैसे कि हम बोल दें कि, ए, यूनिकॉर्न जो है ना, unicorn is very beautiful. Unicorn नाम का कोई होता ही नहीं है जानवर, तो क्या ब्यूटीफुल होता है, है ना। तो ऐसी चीजें जिसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है और उसके बारे में हम बोल रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Lotusness in it like a natural lotus. अब यहाँ पे मिडिल टर्म क्या हो जाएगा? मिडिल टर्म यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लोटसनेस हो जाएगा मिडिल टर्म, है ना, lotusness in it like a natural lotus, ये क्या हो जाएगा? मिडिल टर्म। बोल रहा है स्काई लोटस का फ्रेग्रेंस बहुत अच्छा होता है क्योंकि उसमें जो है ना नेचुरल लोटस की तरह जो है ना खुशबू होती है। स्काई लोटस नाम का कोई चीज़ होता ही नहीं है तो उसको प्रूव कैसे किया जाए, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? अनप्रूव्ड हो जाएगा, एग्जिस्टेंस ही नहीं है उसकी। यूनिकॉर्न के बारे, बारे में बोलेंगे तो वो क्या हो जाएगा? ये भी अनप्रूव्ड हो जाएगा। यूनिकॉर्न के बारे में बोलेंगे तो वो भी क्या हो जाएगा? अनप्रूव्ड हो जाएगा। तो ऐसी चीजें जिसका एग्जिस्टेंस नहीं है तो उसको आप असिधा में रख दीजिए, ठीक है, बहुत आसान है। उसके बाद यहाँ पे देखिए असिधा के तीन प्रकार है, तीन भागों में असिधा को बांटा गया है, आश्रय सिद्धा, स्वरूप सिद्धा और व्याप्या सिद्धा। बहुत ही आसान है, इसको आप आराम से समझने का प्रयास करिए। पहला क्या है? आश्रय सिद्धा। आश्रय सिद्धा में यही है जो है ही नहीं, जो अनरियल है उसको कैसे प्रूव करिएगा। जैसे कि sky lotus is fragrant because it is lotus like a lotus, uh, of a lake. तो यहाँ पे स्काई लोटस क्या है? अनरियल है, है ना, यहाँ पे है ही नहीं, एग्जिस्टेंस ही नहीं है उसकी, तो एग्जिस्टेंस ही नहीं है तो उसको प्रूव नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये आश्रय सिद्धा में होती है। जैसे कि हम बोलेंगे जो, ए, सोने के पहाड़ पे आग लगा है, तो सोने के पहाड़ पे आग लगा, सोने का पहाड़ होता ही नहीं है, है ना, एग्जिस्टेंस ही नहीं है, तो कैसे आग लगा सोने के पहाड़ पे। तो ये चीजें हो जाएगी आश्रय सिद्धा में। दूसरा क्या हो जाएगा? स्वरूप सिद्धा। It is middle term which is not found in the minor term. Here the minor term is not unreal, but the middle term cannot be in its very nature be present in the minor term. यहाँ पे देखिए, sound is eternal because it is visible, यह है ना, यहाँ पे जो है ना, here visibility can not belong to sound which is audible, ठीक है, इट इज रॉन्गली अज्यूम्ड। अब बोल रहे हैं साउंड क्या है, इटर्नल है, क्योंकि वो विजिबल है। अच्छा, साउंड विजिबल होता है? साउंड तो विजिबल नहीं होता है ना। तो यहाँ पे visibility can not belong to sound, visibility जो है वो साउंड को बिलोंग नहीं कर रही है, तो हम गलत एजम्पशन लगा लिए हैं, है ना। यहाँ पे एजम्पशन जो है ना वो गलत लगा लिए हैं। तो यहाँ पे जो साउंड इज इटर्नल वाला जो स्टेटमेंट वो तो सही है, लेकिन बिकॉज इट इज विजिबल ये क्या हो जाएगा, इसको जो प्रूव करने के लिए हम टर्म लाए हैं वो गलत लाए हैं। साउंड विजिबल है, विजिबल है इसीलिए इटर्नल है, ऐसी बात तो नहीं है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minor term is not unreal but the middle term can not be in its very nature be present. तो माइनर टर्म तो अनरियल नहीं होगा, लेकिन मिडिल टर्म जो है, जैसे कि मिडिल टर्म यहाँ पे क्या हो जाएगा, विजिबल, तो वो जो है ना वो प्रेजेंट नहीं है साउंड में, विजिबल नहीं है साउंड, है ना। तो ये चीजें हो जाएगी, तो रॉन्गली अज्यूम्ड करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, स्वरूप सिद्धा, है ना। अज्यूम्ड रॉन्गली कर रहे हैं हम, अजम्पशन जो लगा रहे हैं ना अपना, वो गलत अजम्पशन लगा रहे हैं, तो ये चीजें हो जाएगी। नेक्स्ट है व्याप्या सिद्धा। If a middle term is not known to be universally concomitants with the major, it becomes invalid. इसका हम एक एग्जाम्पल दे रहे हैं व्याप्या सिद्धा का। व्याप्या सिद्धा में क्या हो जाएगा, जैसे कि हम लोग बोलते हैं, जो धुआं देख लिए पहाड़ी पे और बोलेंगे जो आग लगा हुआ है पहाड़ी पे, ठीक है, धुआं देख करके। लेकिन यदि आग दिखे तो उल्टा हम धुएं का नहीं लगाएंगे, है ना, अनुमान नहीं लगा सकते हैं धुएं का। धुएं से आग का अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन यदि आग दिख रहा है तो धुएं का अनुमान नहीं लगा सकते, क्योंकि आग दिखेगा धुआं भी दिखेगा ना, अनुमान क्या लगाएंगे इसमें। तो व्याप्या सिद्धा में ये होता है कि आप एक तरह से तो प्रूव कर सकते हैं, लेकिन उसको उल्टा प्रूव नहीं कर सकते। Fallacy of this nature can also happen due to the presence of an उपाधि और कंडीशन। कंडीशन हो जाएगा, आप धुआं देखिए तो आग का आप अनुमान लगा लिए, लेकिन आग देखेंगे तो धुएं का अनुमान नहीं लगा पाएंगे, उल्टा आप प्रूव नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ये चीजें हो जाएगी, क्योंकि यूनिवर्सल है, धुआं है तो आग लगा होगा, ये सारी चीजें हैं, है ना। तो व्याप्या सिद्धा ये हो जाता है। तो ये तीन प्रकार के हैं असिद्धा। अब लास्ट Hetvabhas है बाधिता। बाधिता, अ, बोलेंगे या फिर नॉन इनफ्रेंसली कॉन्ट्राडिक्टेड मिडिल।
यहाँ पे इन्फ्रेंस निकालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म ऑफ इन्फ्रेंस में भी contradicted by some other stronger means of knowing. मेरी जो नॉलेज है ना, हम जो पहले से जानते हैं ना, है ना, वो क्या कर रहा है, वो काफ़ी स्ट्रांग नॉलेज है हमारे पास, और वो क्या कर रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है मिडिल टर्म को। एग्जाम्पल देखिए, fire is cold because it is substance. Fire क्या है, कोल्ड है, क्योंकि वो सब्सटेंस है। अच्छा, फायर कोल्ड होता है, फायर, फायर तो कोल्ड नहीं होता है, है ना। तो मेरे पास नॉलेज है यार, आग तो गर्म होता है, फायर इज हॉट, बट यहाँ पे क्या बोल रहा है, फायर इज कोल्ड, कोल्ड, तो क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। Here the middle term substance become contradicted because its major term coldness is directly contradicted by perception, है ना। यहाँ पे जो मिडिल टर्म सब्सटेंस है वो क्या हो जाएगा, कॉन्ट्राडिक्टेड हो जाएगा, क्योंकि मेजर टर्म कोल्डनेस जो है, कोल्ड क्या है, मेजर टर्म है, is directly contradicted by perception. हमारा जो परसेप्शन है, हमारा जो, हमारी जो नॉलेज है, है ना, वो क्या हो रहा है, पूरी तरह से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। फायर तो कोल्ड नहीं होता है, फायर इज हॉट, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, बाधिता, जो बाधित करे, एक प्रकार से बाधित हो जाएगा, है ना। फायर इज कोल्ड क्या हो जाएगा, बाधित हो जाएगा। तो ये था Hetvabhas की फैलेसी। अब यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल दिया हुआ है सभी चीज़ों का, असिधा, सभ्य विचारा, सत्प्रति पक्षा, बाधिता, विरुद्धा, सब कुछ का एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा। अब हम लोग आते हैं फैलेसी पे, है ना। बहुत ही सबसे आसान logical reasoning का टॉपिक है फैलेसी। थोड़ा आप लोगों को टफ लग सकता है यदि आप लोग पहली बार पढ़ रहे होंगे तो, लेकिन एकदम सरलता से अच्छे अच्छे एग्जाम्पल के साथ जो है ना, एक एक करके फैलेसी को समझने का प्रयास करेंगे। बहुत आसान है फैलेसी। फैलेसी मतलब क्या होता है? फैलेसी मतलब डिफेक्ट इन रीजनिंग, यानी कि किसी भी प्रकार का डिफेक्ट होता है ना, किसी भी प्रकार की गलतियाँ होती है ना, एरर होती है ना, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, फैलेसी बोलते हैं। अब वो डिफेक्ट जो है वो इंटेंशनली भी हो सकता है और अनइंटेंशनली भी हो सकता है, ठीक है। दोनों प्रकार से डिफेक्ट यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। अब फैलेसी को दो भागों में बांटा गया है, फॉर्मल फैलेसी और इनफॉर्मल फैलेसी, है ना। Defect in form of the argument और defect in the content of the argument. तो फॉर्म में भी हो सकती है दिक्कतें और कंटेंट में भी हो सकती है दिक्कतें, है ना। चलिए एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं कि फॉर्मल फैलेसी क्या होता है और इनफॉर्मल फैलेसी क्या होता है। जब यहाँ पे दिया हुआ है, जब स्ट्रक्चर में किसी भी प्रकार की एरर हो, डिटेक्ट और एरर इन द स्ट्रक्चर, है ना, स्ट्रक्चर ऑफ द आर्गुमेंट, तो ये क्या हो जाएगा, फॉर्मल फैलेसी हो जाएगा। और यदि किसी प्रकार की एरर जो है वो डिटेक्ट की जाती है कंटेंट ऑफ द आर्गुमेंट, वो क्या हो जाएगा, इनफॉर्मल फैलेसी हो जाएगा।
चलिए हम आगे देखते हैं। फॉर्मल फैलेसी और इनफॉर्मल फैलेसी के बारे में और भी चीज़ें दी हुई है, देख लीजिए फॉर्मल फैलेसी के बारे में। Formal refers to the structure of an argument. All of these fallacies are errors in the deductive reasoning. तो डिडक्टिव रीजनिंग में किसी भी प्रकार की एरर हो जाएगा तो फॉर्मल फैलेसी होगा, है ना। Makes an argument invalid, argument invalid हो जाएगा। और यदि इनफॉर्मल फैलेसी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंडक्टिव रीजनिंग में किसी भी प्रकार की क्या होगी, एरर होगी, है ना। और यहाँ most are errors of inductive but can apply to deductive argument as well, है ना। तो ज़्यादातर एरर क्या होता है, इंडक्टिव होता है, लेकिन अप्लाई हो सकता है डिडक्टिव आर्गुमेंट में साथ में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं और भी दी हुई है। अब देखिए, अब एक एक करके हम जानने की कोशिश करते हैं फैलेसी के कितने सारे प्रकार है, सही प्रकार को अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला है क्या, एड होमिनम। एड होमिनम मतलब क्या होता है, अगेंस्ट द मैन, है ना। यहां पे क्या करेंगे, अटैक करेंगे किसी भी इंसान के, यहां पे क्या करेंगे, अटैक करेंगे किसी भी पर्सन पे, बिना रिप्लाई किए उसके क्वेश्चन का क्या करेंगे, काउंटर अटैक करेंगे, है ना। जैसे कि मान लीजिए डिबेट चलता रहता है टीवी पे, है ना, तो एक पर्सन है, एक नेता है, वो बोलते हैं जो आपने जो है ना चार साल में कितना किया, विकास किया, तो दूसरे उसको काउंटर अटैक करके बोलते हैं जो आपने क्या किया। मीन्स उसके प्रश्न का जवाब नहीं देते हैं, बल्कि उस पर क्या करते हैं, काउंटर अटैक करते हैं अगेंस्ट द मैन, है ना। उसके प्रश्न का जवाब ना दे करके हम क्या करते हैं, उसको काउंटर अटैक करते हैं। किसी भी पॉलिटिशियन से कोई सवाल पूछा जाता है तो वो उसका जवाब नहीं देते हैं, बात को घुमा देते हैं पूरी तरह से, और सामने वाले से ही क्या करते हैं, सवाल पूछते हैं। एग्जाम्पल दिया हुआ है, against the person arguing rather than their actual argument. Actual जो आर्गुमेंट का जो टॉपिक रहता है उससे भटक जाते हैं और कुछ और ही बोलने लगते हैं। You can't go to law school, your dad is a criminal, है ना। तुम लॉ स्कूल नहीं जा सकते हो क्योंकि तुम्हारे डैड क्या है, क्रिमिनल है। अलग अलग तरह के एग्जाम्पल, मतलब मेन टॉपिक से भटक जाना, है ना, ये चीज़ें हो जाती है, और अटैक करना सामने वाले पर्सन पे। नेक्स्ट है स्ट्रॉमैन फैलेसी। ये एक फैलेसी काफ़ी अच्छ-, मतलब अच्छा है समझने के लिए। देख लीजिए स्ट्रॉमैन फैलेसी काफ़ी आप लोगों को जनरल लाइफ में यूज होता होगा। क्या करना है यहाँ पे, ignoring the actual meaning of the sentence, है ना, और उसका कुछ डिस्टॉर्टेड वर्जन निकाल लेना। यदि कोई कुछ बोल रहा है ना तो उसके बात का जो कुछ और ही मतलब अपने हिसाब से आप क्या कर, कर लिए, लगा लिए, कुछ गलत मतलब उसका निकाल लिए।
एक पर्सन है, एक प्रिंसिपल है, वो बोल रहा है, देख रहा है अच्छा बहुत ज़्यादा खाना जो है ना बर्बाद हो रहा है, बच्चे एक सौ है और खाना जो है ना एक सौ से अधिक बच्चों के लिए बन रहा है, एक सौ दस बच्चों के लिए या फिर एक सौ बीस बच्चों के लिए खाना बन रहा है। तो वो देखा है ऐसी चीज़, तो उसने सोचा क्या जो एक काम करते हैं, खाना को थोड़ा सा कम बनाते बनवाते हैं। तो उसके बाद वो क्या किया, भाषण दिया जो ए, आज से जो है वो खाना जो है ना वो थोड़ा कम बनेगा क्योंकि बहुत सारा खाना बर्बाद हो रहा है, ठीक। तो उसने तो सही बात बोली, लेकिन कुछ लोग उसके बातों का डिस्टॉर्टेड वर्जन निकाल लिए। वो बोले क्या जो ये देखो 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 खाना कम बनवा रहा है, बच्चों को भूखे मारना चाह रहा है ये, है ना। यहाँ पे ये क्या कर रहा है, <clears throat> बच्चों को भूखे रखेगा, खाना कम करवा रहा है। तो किसी भी पर्सन के बातों का डिस्टॉर्टेड वर्जन निकालना, है ना, वो जो बोल रहा है उसके एक्चुअल रीजनिंग को क्या करना, हाइड कर देना, उसको ना समझना, <clears throat> उसको नहीं समझ करके अपने समझ के हिसाब से कुछ और ही मतलब निकाल लेना, तो उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रॉमैन फैलेसी, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल से आप लोग समझे हैं। नेक्स्ट है appeal to ignorance. Appeal to ignorance क्या होता है, इसको सबसे पहले तो जिसका जो अदर नेम है वो भी याद रखना है। अपील टू इग्नोरेंस को क्या बोलते हैं, आर्गुमेंटम एड इग्नोरेंटियम। तो ये भी याद रखना है जो हाँ इस नाम से भी जानते हैं इसको, जितने भी अदर नेम है सारे के सारे अदर नेम ही हम लोगों को याद रखने हैं। चलिए क्या होता है अपील टू इग्नोरेंस फैलेसी, काफी आसान है। यहाँ पे क्या होता है, when you argue that your conclusion must be true because no any evidence against it. आप अपने बात को इसीलिए सही सही मान रहे हैं क्योंकि उसके खिलाफ में कोई प्रूफ नहीं है, है ना। कोई इंसान दोषी इसीलिए है क्योंकि उसके निर्दोष होने का कोई सबूत नहीं है, है ना। है तो होता है ना अदालत में, जो कोई इंसान दोषी करार दिया जाता है इसीलिए क्योंकि उसके निर्दोष होने का कोई प्रूफ नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, अपील टू इग्नोरेंस। यहाँ पे एग्जांपल देखिए, there is no proof that God exist therefore God does not exist. हम बोल दिए क्योंकि <clears throat> गॉड के होने का कोई प्रूफ नहीं है इसीलिए गॉड है ही नहीं। Science has not proven time travel is possible which means it is not, है ना, क्योंकि साइंस ने टाइम ट्रेवल प्रूव नहीं किया है इसीलिए टाइम ट्रेवल नाम की कोई चीज होती ही नहीं है। मतलब जो चीज प्रूव नहीं किया गया है ना वो होती ही नहीं है, बस इतनी सी बात इसमें मान लिया गया तो फैलेसी है नहीं है, है ना, ये तो पूरी तरह फैलेसी है। अब हम बोलेंगे जो गॉड एग्जिस्ट, गॉड की एग्जिस्ट, एग्जिस्टेंस प्रूव नहीं की गई है इसलिए गॉड एग्जिस्ट करते ही नहीं है, ये तो गलत बात है। तो ये क्या हो जाएगा, अपील टू इग्नोरेंस फैलेसी, है ना।
नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है फॉल्स डिलेमा, है ना। फॉल्स डिलेमा में क्या करते हैं, do this thing और do nothing, या तो ये करो या फिर कुछ मत करो, है ना। मतलब ऑप्शन यहाँ पे दो रहते हैं, एदर वन और टू, इन दोनों में से एक काम करो। This fallacy has a few other names, जैसे कि black and white fallacy, either or fallacy, false dichotomy fallacy, बहुत सारे नाम हैं इसके। नाम है तो सारे का सारे नाम याद रखने हैं। फॉल्स डिकोटोमी भी बोलते हैं, एदर और फैलेसी भी बोलते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट फैलेसी भी बोलते हैं। एग्जाम यहाँ पे देख लीजिए, लिखा हुआ है false dilemma is a logical fallacy that present only two option और sides where there are many option और sides. Essentially, a false dilemma present a black and white kind of thinking when there are actually many shades of grey, है ना। You are either for me or against me. अगर मान लीजिए कोई दोस्त है, बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल समझ लीजिए, है ना। अ, कोई दोस्त है मेरा और हम उसके कुछ समझा रहे हैं, है ना, कुछ बता रहा, पूछ रहा है वो हमसे जो भाई ये इसमें तुम मेरे साथ हो कि नहीं हो, तो हम बोलेंगे नहीं भाई इसमें तुम्हारा साथ हम नहीं देंगे, है ना। तो अब वो बोल रहा है या तो तुम मेरे साथ हो या फिर नहीं हो, मेरे खिलाफ हो, है ना, या तो मेरे साथ हो या फिर मेरे खिलाफ हो। तो बीच का कोई रास्ता नहीं निकालना यहाँ चाह रहा है, है ना। या तो तुम, अ, मोदी का सपोर्ट कर रहे हो या फिर कांग्रेस की सपोर्ट कर रहे हो, उसके अलावा कुछ नहीं। नहीं बोलते हैं या, या तो ये बीजेपी का है या फिर कांग्रेस का है। ऐसा भी तो हो सकता है कि वो किसी पार्टी का सपोर्ट ना करे, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, दो ऑप्शन होते हैं और उसको क्या होता है, ओवर सिंप्लीफाइड कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीजें होती है false dilemma fallacy, simple. Next है स्लिपरी स्लोप। ये काफी आसान है, स्लिपरी स्लोप। यहाँ पे क्या होता है, बहुत अच्छा सा इसमें, अ, अ, हिंदी में बहुत अच्छा सा इसका सेंटेंस है, बात का बतंगड़ बनाना, है ना। यानी कि आप छोटी सी गलती करोगे ना तो आपको, अ, उसके बारे में बहुत कुछ सुना दिया जाएगा। मान लीजिए स्कूल हम गए पाँच मिनट लेट, है ना, पाँच मिनट लेट हो गया हमको, वैसे तो स्कूल नहीं कॉलेज यूनिवर्सिटी जो भी आप बोलिए, तो पाँच मिनट लेट हो गया हमको, है ना। तो शिक्षक बोले जो पाँच मिनट लेट हो गए तुम आज, आज पाँच मिनट लेट हुए हो, कल दस मिनट लेट हो जाओगे, फिर परसों पंद्रह मिनट लेट हो जाओगे, है ना। उसके बाद तुम एक घंटे लेट हो गए, उसके बाद तुम आओगे ही नहीं, उसके बाद तुम स्कूल छोड़ ही दोगे आना। अब यहाँ पे क्या हुआ है, एक छोटी सी गलती हुई है, बस पाँच मिनट लेट हुआ है कोई बंदा, और उसको जो है ना इतना कुछ सुना दिया कि तुम स्कूल छोड़ ही दोगे आना।
तो ये क्या हो जाएगा, स्लिपरी स्लोप। एक छोटी सी बात को एकदम बढ़ा चढ़ा करके बात का बतंगड़ जो है ना बना दिया गया है। If we teach Tanmay how to drive the car, he will want to learn how to fly helicopter next, है ना। अगर तुम इसको जो है ना, है, नहीं, कभी कभी मम्मी बोलती है जो अगर इसको बाइक चलाना सिखा देंगे तो ये हेलीकॉप्टर उड़ा, उड़ाने लगेगा कल से, है ना। तो अगर हमसे इसको कार चलाना सिखा देंगे तो कल से हेलीकॉप्टर ही उड़ा, उड़ा, उड़ाएगा। अब बोलेगा हेलीकॉप्टर उड़ाएँगे, है ना, अब वो हेलीकॉप्टर उड़ाना चाहेगा। तो ये क्या है, बात का बतंगड़ बनाना, स्लिपरी स्लोप, ठीक है, बहुत आसान है समझना। नेक्स्ट है सर्कुलर आर्गुमेंट। अब इसके अलग-अलग नाम हैं और सभी नामों को हमको याद रखना है। इसको हम लोग सर्कुलर आर्गुमेंट भी बोलते हैं, इसको हम लोग बेगिंग द क्वेश्चन भी बोलते हैं, और इसको हम लोग आर्ग्यूइंग इन अ सर्कल भी बोलते हैं। ये सारे नाम हैं इसके, है ना, और सारे के सारे नाम आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे क्या होता है कि बात को घुमाया जाता है, है ना, बात को काफी घुमाया जाता है, क्वेश्चन को ही बार-बार रिपीट किया जाता है, बेगिंग द क्वेश्चन. हम बोलेंगे, बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल समझिए इसको, हम बोलेंगे कि आत्मा क्या है, अमर है, क्योंकि वो हमेशा जीवित रहती है, क्योंकि वो कभी मरती नहीं है, इसीलिए आत्मा अमर है। अब एक ही बात को जो है ना बार-बार बोल रहे हैं, आत्मा अमर है क्योंकि मरती नहीं है, क्योंकि हमेशा जीवित रहती है, इसलिए आत्मा अमर है, है ना। क्वेश्चन को ही घुमा रहे हैं, बेगिंग द क्वेश्चन. बोलेंगे बादल है इसलिए बारिश होगी, बारिश होगी क्योंकि बादल है। अब एक ही बात को क्या कर रहे हैं हम, बिल्कुल सर्कुलर के तरीके से बोल रहे हैं, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, सर्कुलर आर्ग्यूमेंट या फिर पेटिशन प्रिंसिपली, है ना। पेटिशन प्रिंसिपली इसका नाम है, याद रखिएगा, है ना। बेगिंग द क्वेश्चन भी बोलते हैं और आर्ग्यूइंग इन अ सर्कल भी बोलते हैं, ये सारे नाम हैं इसके। नेक्स्ट है द हेस्टी जर्नलाइजेशन. अब ये क्या होता है हेस्टी जर्नलाइजेशन? यहां पे क्या होता है हेस्टी जर्नलाइजेशन में, यहां पे क्या बातें यहां पे करते हैं, ये एग्जाम्पल देखिए। I saw a basketball player sneeze, thus all basketball player have allergies. हमने एक बास्केटबॉल प्लेयर को देख लिया जो उसको स्नीज है, है ना, तो इसका हम क्या करेंगे, करेंगे जर्नलाइज कर लेंगे पूरी तरह से। सभी बास्केटबॉल प्लेयर को जो है ना वो क्या होगा, एलर्जी होगा। यानी कि एक चीज को क्या करना, देख करके जर्नलाइज कर लेना। आप कह सकते हैं स्टेरियोटाइप, है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्टेरियोटाइप की तरह आप क्या कर रहे हैं, बिहेव कर रहे हैं।
अब मान लीजिए कोई एक लड़का गलत दिख गया है ना, सिगरेट पीता हुआ, दारू पीता हुआ एक लड़का दिख गया, मतलब सारे लड़के ऐसे ही होते हैं, है ना। एक लड़की मान लीजिए गलत दिख गई, गलत कोई आ गई जीवन में एक लड़की, है ना, और <clears throat> तो उसके बाद हम बोलेंगे सभी लड़कियाँ एक जैसी होती है। ये क्या है? जर्नलाइज कर रहे हैं, एक पर्सन को देख करके हम क्या कर रहे हैं, जर्नलाइज कर रहे हैं सबके बारे में, है ना। तो ये क्या है? हेस्टी जर्नलाइजेशन, है ना, ठीक है। नेक्स्ट, रेड हेरिंग फैलेसी, रंगे हाथों पकड़ना, है ना। क्या करना? रंगे हाथों पकड़ना, इसको बोलते हैं ध्यान भटकाना। समझ में आ रही बात? डिस्ट्रैक्ट करना। रेड हेरिंग मतलब क्या? डिस्ट्रैक्ट करना। मेन जो पॉइंट है ना, मेन जो बात है ना, उससे क्या करना? भटका देना, डिस्ट्रैक्ट कर देना। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? Red herring fallacy. अच्छा, इसके एक और नाम है, उसको भी याद रखिएगा, इग्नोरेसियो इलेंची इसको बोलते हैं, नाम है इसका, याद रखिएगा, इग्नोरेसियो इलेंची, ठीक है। तो ये लिख लीजिएगा, एक अदर नेम है। होता क्या है रेड हेरिंग फैलेसी? काफी आसान है इसको समझना। मेन टॉपिक से क्या करना? डिस्ट्रैक्ट करना। जैसे कि एक बच्चा बोल रहा है मम्मी हमको खिलौने चाहिए, मुझे मुझे खिलौने से खेलने हैं, है ना। तो मम्मी बोलती है बेटा देखो वहाँ पे टेबल पे जो है ना वो पास्ता रखा हुआ है तुम्हारे लिए, जाके खा लो जल्दी से, दौड़ के जाओ। और वो बच्चा गया दौड़ करके पास्ता खाने लगा, खिलौने के बारे में भूल गया, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? उसका ध्यान भटका दिया गया। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, convincing a parent to lend you the car. I know you don't want me to borrow the car, but I was going to pick up coffee for you, don't you love me coffee, don't you love coffee, है ना। पेरेंट्स को मान लीजिए आप कर रहे हैं क्या, कन्विंस कर रहे कार के लिए, I know you don't want me to borrow the car, है ना, तुम, मैं जानता हूँ कि तुम नहीं चाहते हो कि मैं क्या करूँ, कार बोरो करूँ, but I was going to pick up coffee for you, लेकिन मैं आपके लिए कॉफी लाने जा रहा था। Don't you love coffee, आप कॉफी पसंद नहीं आपको? क्या कर रहा है, कार से कॉफी की तरफ शिफ्ट हो रहा है ना। अब वो कन्विंस करने गया था किसके लिए, कार के लिए। अब कार खरीदो, कार खरीदो, मैं तो तुम्हारे लिए कॉफी लाने जा रहा हूँ, तुमको कॉफी पसंद नहीं है? हाँ ठीक है ठीक है, पसंद है कॉफी हमको, आप कॉफी ले, ले आए उसके लिए। अब कार के बारे में क्या हो गया, डिस्ट्रैक्ट हो गया। कार की बात कर रहा था वो, अब वो डिस्ट्रैक्ट होकर किस, क्या पी रहा है, कॉफी पी रहा है।
है ना। तो ये क्या है? रेड हेरिंग फैलेसी। बेचारा गया था कार के लिए बात करने को, कार बोरो करने दो, कार खरीदने दो। अब पेरेंट्स को क्या बोले, मैं तो तुम्हारे लिए कॉफ़ी लाने जा रहा था, क्या तुमको कॉफ़ी पसंद नहीं है? बोला हाँ पसंद है, हाँ ठीक है कॉफ़ी ले आते हैं। तो कॉफ़ी दे दिए उसको। तो ये क्या हो जाएगा? रेड हेरिंग फैलेसी। कितना आसान है, है ना, टॉपिक से भटकाना। बच्चा बोल रहा है मुझे खिलौना चाहिए, उसको बोल रहे पास्ता जाके खा लो। तो ये क्या हो जाएगा? रेड हेरिंग फैलेसी, है ना। Next, tu quoque fallacy. Tu quoque fallacy क्या होता है? यहां पे देखिए, इसको हम अपील टू हिपोक्रेसी भी बोलते हैं, है ना। अपील टू हिपोक्रेसी क्या हो जाएगा? उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। बहुत अच्छा सा एक इसमें बात आप कह सकते हैं, मुहावरा कह सकते हैं कि एक मान लीजिए एक लड़का है, है ना, वो सिगरेट पी रहा है, उसके पिताजी बोलेंगे सिगरेट मत पियो, सिगरेट पीना बुरी बात है। तो बच्चा क्या बोल रहा है, आप भी तो पीते थे अपने टाइम पे, है ना, आप भी तो पीते हैं, हमको क्यों बोल रहे हैं, है ना। तो ये क्या हो जाएगा? टू क्यू फैलेसी हो जाएगा, यानी कि आप पीते थे तो हम भी पी रहे हैं। यहां पे क्या हो रहा है, किसी को कोई बात समझाइएगा ना तो तुम भी तो करते हो, है ना, सब लोग तो करते ही है, कौन यहाँ पे सुधरा हुआ है, सब तो बिगड़े हुए हैं। किसी को बोलेंगे जो गलत बात मत बोलो, गाली मत बोलो, सब तो बोलते ही है। अब क्या कर रहे हैं, वो जो हमको समझा रहा है ना उसी को हम समझाने लगेंगे, उसी को हम बोलने लगेंगे। तो इसको क्या बोलते हैं? Tu quoque fallacy. Simple. Next, appeal to authority. अब अपील टू अथॉरिटी क्या होता है? आपके पास जिस चीज का अधिकार है आप वही चीज बोल रहे, बोलेंगे, वही चीज करेंगे। अब मान लीजिए, अब यहां पे देखिए अपील टू अथॉरिटी को का एग्जाम्पल समझिए कि मान लीजिए कोई क्रिकेटर है, है ना, अब वो बोल रहा है देखो इस साबुन से नहाना चाहिए, ये साबुन काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, 99% कीटाणुओं को मारता है। अधिकार है उसके पास, वो तो क्रिकेटर है, वो डॉक्टर थोड़े ना है जो बताएगा, है ना। तो अपील टू अथॉरिटी मतलब क्या होता है, आपके पास जिस चीज़ का अधिकार है, आप डॉक्टर है तभी तो आप दवा के बारे में बताएंगे। बड़े बड़े एक्टर है ना, वो क्या करते हैं, म-, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट करते हैं दवाओं का, दवाओं के बारे में बताते हैं, ये दवा बहुत अच्छी होती है, है ना, इच गार्ड बहुत सारे दवा होती है, उसका क्या करते हैं, एडवर्टीजमेंट करते हैं। तो आपको थोड़े ना पता है, आपके पास अधिकार थोड़े ना है उसका। कभी-कभी घर में बीमार होते हैं तो मम्मी बोलती है ये दवा खा लो, है ना, ठीक हो जाओगे, ये, ये दवा लो, तो ठीक है, ब-, बच्चे ठीक भी हो जाते हैं, अलग बात है, लेकिन अधिकार नहीं है उनके पास, है ना।
वो डॉक्टर नहीं है। तो ये चीज़ें हो जाती। अपील टू अथॉरिटी मतलब क्या, आपके पास एक बाकायदा अधिकार नहीं, आप एक्सपर्ट नहीं है इस फील्ड के, तो एक्सपर्ट नहीं है तो आप उसके बारे में कैसे बोलेंगे, ठीक है। नॉर्मली जिनको क्रिकेट के बारे में कुछ भी नहीं पता वो बोलते हैं इस शॉट को ऐसे खेलना चाहिए था, ऐसे खेलता ना तो वो डायरेक्ट बाउंड्री पार जाता। आपको पता नहीं है, है ना, आपको नहीं पता इस बारे में, क्रिकेट के बारे में, फिर भी आप क्या बोल रहे हैं, घर पे बैठे बोल रहे हैं, बस देख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हो जाती है appeal to authority. Next, next क्या है, फैलेसी ऑफ इक्विवोकेशन। तो इक्विवोकेशन फैलेसी क्या हो जाएगा, यहां पे देख लीजिए। सबसे पहले इक्विवोकेशन को क्या कहते हैं, fallacy of equivocation occurs when a key term or phrase in an argument is used an ambiguous way. काफी एम्बिगुअस वे में यूज किया गया, अनक्लियर है ना, काफी अनक्लियर तरीके से जो है ना कोई चीजें यूज की गई है। होमोफोन भी कह सकते हैं इसको हम। अब मान लीजिए हम, मेरी, हम एक फ्रेंड के साथ गए गोलगप्पा खाने के लिए, है ना, वो खा रही है गोलगप्पे, खाती जा रही है, दस पीस खा गई, पंद्रह पीस खा गई, अब मेरी तरफ देख रही है जो और, और खिलाएगा कि नहीं, तो हम बोलते हैं नागिन और खा, है ना, नागिन और खा। अब ये हम बोल दिए तो उसको क्या लगा, हमको नागिन कह रहा है, है ना। हम नागिन नहीं बोल रहे थे उसको, हम बोल रहे थे नागिन, है ना, यानी कि काउंट मत करो, खाते जाओ बस। और उसको लगा हमको नागिन कह रहा है, उसने खाना छोड़ दिया, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, फैलेसी ऑफ इक्विवोकेशन, यानी कि वो जो है ना वो कुछ और ही समझ लिया और हम कुछ और ही बोल रहे थे, तो दोनों का क्या हो जाएगा, होमोफोन हो जाएगा। दोनों का साउंड क्या कर रहा था, सेम कर रहा था, नागिन और नागिन, है ना, नागिन यानी कि काउंट मत कर और नागिन, तो दोनों का साउंड जो है ना वो सेम कर रहा था। तो ये क्या हो जाएगा, इक्विवोकेशन, एम्बिगुअस वर्ड हो जाएगा ये, है ना। हम ऐसे बोल सकते थे काउंट मत करो, लेकिन हम ऐसा वर्ड बोले कि वो क्या हो जाएगा, अनक्लियर हो गया, एम्बिगुअस हो गया। समझ में आ रही बात? तो इसको बोलते हैं fallacy of equivocation. Next, appeal to pity, इसको बोलते हैं आर्गुमेंट एड मिजरिकॉर्डियन, है ना। नाम याद रखिएगा, जो भी अदर नेम है वो भी याद रखिएगा, आर्गुमेंट एड मिजरिकॉर्डियन। इसका मतलब क्या होता है, इमोशनल अत्याचार करना, अपने आप को बेचारा दिखाना, है ना। सर को बोलेंगे सर हम पूरे साल नहीं पढ़ाई किए हैं, इसीलिए हमको एग्जाम में पास कर दीजिए। अपने आप को बेचारा दिखाकर, क्या पढ़ाई नहीं किए हैं तो पास कर दें, इसका कोई लॉजिक ही नहीं है।
बोलेंगे मैं बहुत गरीब हूँ इसीलिए मुझे चुनाव में जीत जाना चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा? अपील टू पिटी। अपने आप को बेचारा दिखा करके इमोशनली क्या करना, अत्याचार करके सिंपैथी गेन करना, है ना, इसको बोलते हैं appeal to pity. Sympathy gain कर रहा है बेमतलब का। नेक्स्ट, बैंड वैगन फैलेसी, भेड़ चाल, इसको भेड़ चाल कहते हैं, क्योंकि सब कर रहा है ना इसीलिए वो हम भी करेंगे। फैशन है वो नहीं बोलते हैं, ट्रेंड है। अब एक रील जो सब बनाएगा वो रील हम भी बनाएँगे। अच्छा ये रील तुम क्यों बनाए, है ना, सब बना रहा था इसीलिए हम भी बना दिए। एक बहुत अच्छा सा रील फेमस हुआ था ना, पुष्पा पुष्पाराज मैं झुकेगा नहीं, है ना, तो मेरा एक दोस्त है वो बना दिया रील। हम बोले कि क्या हो, क्या बनाए हो ये रील बनाए हो, क्यों बनाए हो? ये ट्रेंड चल रहा है, सब बना रहा था इसलिए हम भी बना दिए। नहीं पता है तुमको ट्रेंड क्या होता है? बोले अच्छा अच्छा ये भी चीज होता है, ट्रेंड होता है। तो ये क्या है, बैंड वैगन फैलेसी है, सब कर रहा है तो हम भी कर रहे हैं, हमको पता नहीं कि हम क्यों कर रहे हैं। बहुत सारे देखते होंगे आप लोग जो रैली निकलता है ना, बहुत सारी चीज़ों का विरोध करने के लिए सरकार की कोई योजना है, पॉलिसी है, उसके विरोध में सैकड़ों लोग सड़क पे आ जाते हैं और कुछ लोगों से पूछा जाता है कि क्यों आए हो भाई, किसका विरोध करने आए हो, उन, उनको पता ही नहीं है। हम ऐसे ही सब लोग गए थे ना तो हम भी आ गए साथ में विरोध करने के लिए, क्यों आए हो नहीं पता, है ना। अब कोई कैंडिडेट है जिसको वोट देना है इलेक्शन में, people are more likely to vote for the candidate and they think is winning. अब ए, आपसे पूछा जाएगा कि आप उसको क्यों वोट दे रहे हैं, ऐसे ही दे रहे हैं, सब लोग दे रहा है उसी को, वही जीतेगा तो उसी को दे रहे हैं। अपना ए, आप नहीं सोच रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, कौन जीतना चाहिए नहीं जीतना चाहिए, आप बस उसको वोट दे रहे हैं जिसको सब दे रहा है, है ना, सबके साथ चल रहे हैं। इसको बोलते हैं बैंड वैगन फैलेसी, भेड़ चाल में शामिल हो जाना। सब लोग कर रहे हैं इसलिए हम भी कर रहे हैं, सब लोग बीएड कर रहे हैं इसलिए हम भी कर रहे हैं ना। वो लोग बोल क्यों कर रहे हो बीएड, सब लोग कर रहे हैं इसलिए हम भी कर रहे हैं। क्यों कर रहे हो एमबीए, सब लोग कर रहे हैं इसलिए हम भी कर रहे हैं। तो ये चीज़ें होती है बैंड वैगन फैलेसी, है ना। यदि आप इस ये सोच के कर रहे हैं कि नहीं हमको करना है, हमको अच्छा करना है इस फील्ड में, तो ठीक है, लेकिन आप ये सोच के कर रहे हैं क्योंकि सब लोग कर रहे हैं, उसको बोलते हैं बैंड वैगन फैलेसी, भेड़ चाल में शामिल हो जाना। इसको एड पॉपुलम भी बोलते हैं, एड पॉपुलम भी इसका नाम है। नेक्स्ट है अपील टू फोर्स फैलेसी। ये क्या होता है, अपील टू फोर्स क्या होता है? तो यहाँ पे क्या करना, फोर्सली कोई काम करवाना, इसको आर्गुमेंट एट बैकलम भी बोलते हैं। कोअर्सन जानते हैं ना, कोअर्सन, डरा धमका करके कोई काम करवाना। हाँ ये काम करो नहीं तो फिर समझो तुम गए, तो ये क्या हो जाएगा, appeal to force fallacy, ad baculum हो जाएगा।
ज़बरदस्ती किसी को डरा करके, धमका करके कोई काम बोलते हैं करने के लिए, तो इसको बोलते हैं appeal to force fallacy. Coercion वाला सिचुएशन हो जाता है इसमें। नेक्स्ट, अब फैलेसी ऑफ टर्म में कुछ और फैलेसीज आते हैं। अभी काफ़ी फिलहाल पूछने लगे हैं ये सारे फैलेसीज, तो इसको भी हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला इसमें क्या है, illicit measure fallacy, some plus all. यहां पे देखिए, a formal fallacy committed in a categorical syllogism that is invalid because its major term is undistributed in the major premises but distributed in the conclusion. तो यदि किसी भी आर्गुमेंट का मेजर टर्म अनडिस्ट्रीब्यूटेड है मेजर प्रीमाइसेस में, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटेड है कंक्लूजन में, तो उसको बोलते हैं हम इलिसिट मेजर फैलेसी। अब मेजर टर्म देख लीजिए सबसे पहले क्या है, बताए थे हम लोग मेजर, माइनर और मिडिल टर्म के बारे में। तो मिडिल टर्म वो होता है जो कि कंक्लूजन में नहीं आता है, है ना, और दोनों प्रीमाइसेज में आता है। तो डॉग्स देखिए, डॉग्स कंक्लूजन में नहीं आ रहा है, दोनों प्रीमाइसेज में आ रहा है, तो डॉग्स क्या हो जाएगा, मिडिल टर्म हो जाएगा। मेजर टर्म क्या होता है, कंक्लूजन का जो प्रेडिकेट होता है ना, उसको मेजर टर्म बोलते हैं। तो मैमल यहाँ पे क्या होगा, मेजर टर्म होगा, है ना, और कैट्स क्या हो जाएगा, माइनर टर्म हो जाएगा। अब हमको देखना क्या है, मेजर टर्म देखना है। मेजर टर्म देखिए अनडिस्ट्रीब्यूटेड है मेजर प्रीमाइसेस में। मेजर प्रीमाइसेस कौन सा होगा, जिसमें मेजर टर्म है वो मेजर प्रीमाइसेस है। पहला प्रीमाइसेस क्या है, major premises, all dogs are mammal. अच्छा, ऑल डॉग्स आर मैमल, लेकिन all mammal are not dogs. सारा का सारा डॉग्स तो मैमल है, लेकिन सारा का सारा मैमल तो डॉग्स नहीं ना है। तो इसका मेजर प्रीमाइसेज में क्या है, मेजर प्रीमाइसेज में मेजर टर्म क्या है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड है। मैमल जो है वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है, लेकिन कंक्लूजन में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। देख लीजिए, नो कैट्स आर मैमल, तो नो मैमल आर कैट्स, दोनों अपने आप में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, हंड्रेड परसेंट है। तो यहां पे देख लीजिए कि मेजर प्रीमाइसेज में तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है मेजर टर्म, लेकिन कंक्लूजन में डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसीलिए क्या हो जाएगा, इलिसिट मेजर फैलेसी। नेक्स्ट है illicit minor fallacy, some plus all. यहां पे देखिए minor term is undistributed in the minor premises but distributed in the conclusion. Same वही बात है, माइनर प्रीमाइसेज यहां पे क्या हो जाएगा, कंक्लूजन का सब्जेक्ट। तो जीसस लवर क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनर टर्म। अब माइनर टर्म जिस प्रीमाइसेज में होगा उसको माइनर प्रीमाइसेज कहेंगे। जीसस लवर कहाँ है, सेकेंड में है, सेकेंड में है, देख लीजिए जीसस लवर। तो ये क्या हो जाएगा, माइनर प्रीमाइसेस। अब बोल रहा है कि माइनर टर्म अनडिस्ट्रीब्यूटेड होगा माइनर प्रीमाइसेज में। देख लीजिए, all Christian are Jesus lover, है ना, तो सारा का सारा क्रिश्चियन जो है वो जीसस लवर है, लेकिन सारे जीसस लवर क्रिश्चियन तो नहीं ना है, ऐसा कुछ तो नहीं है। तो क्रिश्चियन तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, लेकिन जीसस लवर क्या हो जाएँगे? अनडिस्ट्रीब्यूटेड, है ना। तो यही बोल रहा है कि माइनर टर्म जो है वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है, किसमें? माइनर प्रीमाइसेस में, ठीक है, है तो जीसस लवर अनडिस्ट्रीब्यूटेड है माइनर प्रीमाइसेस में, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटेड है कंक्लूजन में, है ना। तो यहाँ पे देख लीजिए, Jesus lover are Catholic, all Jesus lover are Catholic. Jesus lover क्या है? ऑल, सारा का सारा, तो क्या हो जाएगा? डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा। तो कंक्लूजन में क्या है? डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसीलिए इसको क्या कहेंगे हम लोग? Illicit minor fallacy. Next, next है undistributed middle, some plus some का यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, syllogism is not distributed in either the minor premises और द मेजर प्रीमाइसेस। सिलोलिज्म जो है ना तो माइनर प्रीमाइसेज में डिस्ट्रीब्यूटेड है, ना तो मेजर प्रीमाइसेज में डिस्ट्रीब्यूटेड है। देख लीजिए, all text book are books intended for careful study और some reference book are books intended for careful study. Conclusion क्या निकल के आया? Some reference book are text book. यहां पे देखिए, middle term in categorical syllogism not distributed in the other minor premises और मेजर प्रीमाइसेज। तो मिडिल टर्म यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं क्या है। तो कंक्लूजन में कौन सा जो टर्म है वो नहीं है और दोनों प्रीमाइसेज में है, तो केयरफुल स्टडी जो है वो नहीं है, है ना, कंक्लूजन में नहीं है और दोनों का दोनों प्रीमाइसेज में है, तो केयरफुल स्टडी यहाँ पे क्या हो जाएगा? मिडिल टर्म हो जाएगा। अब देख लेते हैं हम लोग कि केयरफुल स्टडी जो है वो दोनों का दोनों प्रीमाइसेज में अनडिस्ट्रीब्यूटेड है कि नहीं है। देख लीजिए, पहला, all text book are books intended for careful study. तो टेक्स्ट बुक तो सारा का सारा है, लेकिन केयरफुल स्टडी क्या है? सम हो जाएगा, तो यहाँ पे अनडिस्ट्रीब्यूटेड है पहला प्रीमाइसेज में। दूसरा प्रीमाइसेज में देख लेते हैं, some reference book are books intended for careful study. Careful study दूसरे प्रीमाइसेज में भी क्या है? अनडिस्ट्रीब्यूटेड है। तो दोनों का दोनों प्रीमाइसेज में यदि मिडिल टर्म अनडिस्ट्रीब्यूटेड हो तो उसको बोलते हैं अनडिस्ट्रीब्यूटेड मिडिल फैलेसी। ठीक, next, exclusive premises, no plus no plus no, इसका तीनों का तीनों नो होता है, दोनों का दोनों प्रीमाइसेज और कंक्लूजन जब सबका सब नेगेटिव हो तो उसको बोलते हैं exclusive premises. No cats are dogs, some dogs are not pet, therefore some pets are not cats, यानी कि सब में क्या है? नो है, है ना।
दोनों प्रीमाइसेज भी और कंक्लूजन भी सारा का सारा क्या होगा, नेगेटिव होगा, तो उसको बोलते हैं exclusive premises. Next, existential fallacy, all plus all plus some. यहां पे क्या हो जाएगा, when there are two universal premises to arrive at a particular conclusion. जब दो यूनिवर्सल प्रीमाइसेस से एक पर्टिकुलर कंक्लूजन डिराइव हो तो उसको बोलते हैं हम एग्जिस्टेंशियल फैलेसी। जैसे कि ऑल एक्स आर वाई और all Z are X, conclusion क्या निकल के आया, all some Z are Y, है ना, सम जेड आर वाई, ये कंक्लूजन निकल के आ गया। तो दोनों का दोनों क्या है, यूनिवर्सल है प्रीमाइसेस, लेकिन कंक्लूजन क्या निकल के आ रहा है, पर्टिकुलर सम वाला, है ना, तो क्या हो जाएगा, एग्जिस्टेंशियल फैलेसी। छोटी छोटी बात याद रखनी है बस, है ना। नेक्स्ट है affirmative conclusion from negative premises. जब नेगेटिव प्रीमाइसेस से अफर्मेटिव यानी कि पॉजिटिव कंक्लूजन निकल के आए तो उसको बोलते हैं हम लोग affirmative conclusion from negative premises fallacy. अब देख लीजिए, नो फिश आर डॉग, ये क्या है, नेगेटिव प्रीमाइसेस है। नो डॉग्स कैन फ्लाई, ये भी क्या है, नेगेटिव प्रीमाइसेस है, लेकिन कंक्लूजन क्या निकल के आया है, ऑल फिश कैन फ्लाई। तो दोनों का दोनों प्रीमाइसेस तो नेगेटिव है, लेकिन इसका जो कंक्लूजन निकल के आया है वो क्या है, पॉजिटिव है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, affirmative conclusion from negative premises fallacy. Simple है बिल्कुल। Next, fallacy of four term. यहां पे देखिए, नॉर्मली फैलेसी में कितने टर्म होते हैं, तीन टर्म होते हैं, लेकिन यहां पे कितने टर्म हो जाएंगे, फोर टर्म हो जाएंगे, तो उसको बोलते हैं fallacy of four term fallacy. यहां पे देख लीजिए कौन कौन सा टर्म है। ऑल फिश हैव फाइंस, एक तो फिश हो गया, दूसरा फेंस हो गया, तीसरा गोल्ड फिश हो गया और चौथा ह्यूमन हो गया। चार चार टर्म है। नॉर्मली कितने टर्म होते हैं, तीन टर्म होते हैं, लेकिन यहाँ पे चार टर्म है, तो इसीलिए इसको बोलेंगे fallacy of four term. Next, अब हम लोग आते हैं क्लासिकल स्क्वायर ऑफ opposition पे, है ना। फैलेसी हो गया कंप्लीट। अब करेंगे हम लोग क्लासिकल स्क्वायर ऑफ opposition. इसमें चार चीजों का हम लोग ध्यान रखेंगे, कॉन्ट्ररी, सब कॉन्ट्ररी, सबअल्टर और कॉन्ट्राडिक्टरी। ये चारों चीजें हम लोगों को पढ़नी है, बस यही चारों चीजें पढ़नी है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है हम लोगों को, ये पहले हम लोग पढ़े थे क्वालिटी और क्वांटिटी जब पढ़ रहे थे तो वहां पे देखे थे हम लोग, ए मतलब ऑल है ना, ए रहेगा तो मतलब ऑल है ना, ई मतलब नो, उसके बाद आई मतलब क्या होता है, सम होता है, और ओ मतलब क्या होता है, सम नॉट होता है। ये आप लोगों को दिख रहा होगा स्पष्ट रूप से। अब हम लोग आगे की तरफ जाते हैं कि कैसे समझेंगे, एक एक करके सबको समझने का प्रयास करते हैं। देख लीजिए, ए और ई है ना, यानी कि ऑल और नो, इसका जो रिलेशन है इसको क्या बोलेंगे? कॉन्ट्ररी। देख रहा होगा इसका सीधा रिलेशन है, उसको क्या बोलेंगे? Contrary relation. उसके बाद सम और सम नॉट का जो रिलेशन है, यानी कि आई और ओ का जो रिलेशन है, उसको क्या बोलेंगे? सब कॉन्ट्ररी, ठीक। और तीसरा ए और आई का रिलेशन, यानी कि ऑल और सम का जो रिलेशन है, साथ ही साथ ई और ओ का, यानी कि नो और सम नॉट का जो रिलेशन है, दोनों रिलेशन को क्या बोलेंगे हम लोग? सब अल्टर बोलेंगे, सब अल्टर, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो तिरछा रिलेशन है ना, तिरछा, यानी कि ऑल और सम नॉट का और नो और सम का, ये जो रिलेशन है इसको बोलेंगे कॉन्ट्राडिक्टरी, ठीक, ये रिलेशन हो जाएगा। अब देखते हैं एक एक करके हर रिलेशन को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पे, यहीं पे समझ जाते हैं हम लोग बहुत आसान तरीके से। ऑल, सबसे पहले कॉन्ट्राडिक्टरी को समझते हैं, बहुत आसान है और सबसे आसान भी यही है और क्वेश्चन भी सबसे अधिक यहीं से आते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। देख लीजिए, ऑल और सम नॉट का जो रिलेशन होगा ना, उस रिलेशन को हम लोग कॉन्ट्राडिक्टरी बोलेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल लीजिए, यहाँ पे देखने के प्रयास करते हैं। बोलेंगे एक ठेला पे बहुत सारा केला रखा हुआ है, हम बोलेंगे सारा का सारा केला पका हुआ है, है ना, और ये स्टेटमेंट सही है, सारा का सारा प-, सारा केला पका हुआ है और ये स्टेटमेंट क्या है, सही है, बोल दिए। और उसके बाद फिर दो, दूसरा स्टेटमेंट में क्या बोल रहे हैं, कुछ केले पके हुए नहीं हैं, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा ना, क्योंकि हम पहला स्टेटमेंट में बोल चुके हैं कि सारा पका हुआ है, तो दूसरा में हम ये नहीं बोल सके, सकते कि कुछ केले पके हुए नहीं है। तो यदि ऑल वाला सही हो गया ना, तो सम नॉट वाला सही नहीं हो सकता, सम नॉट वाला गलत हो जाएगा। तो both can not be true, है ना। या फिर यदि इधर से हम देखने का प्रयास करें तो ऐसे ही बोल सकते हैं, बोलेंगे कोई भी केला पका हुआ नहीं है, है ना, ई यानी कि ई यदि सही हो गया, बोलेंगे कोई केला पका हुआ नहीं है, और दूसरा स्टेटमेंट में ये बोलेंगे कि कुछ केले पके हुए हैं, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो दोनों साथ में सही नहीं हो सकता, both can't be true, simple, है ना। उसके बाद क्या है, both can't be false also. अब मान लीजिए बोलेंगे कि सारे के सारे केले पके हुए हैं, ये स्टेटमेंट गलत है, है ना, सारे केले पके हुए हैं, ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। और दूसरा स्टेटमेंट में ये बोल रहे हैं कि कुछ केला पका हुआ नहीं है, सही हो जाएगा ना, क्योंकि हम पहले ही बोल चुके हैं कि सारा केला पका हुआ ये स्टेटमेंट गलत है, तो ऑब्वियस सी बात है कुछ केला पका हुआ नहीं होगा, इसीलिए सारा वाला स्टेटमेंट को हम गलत कर दिए। तो क्या हो जाएगा, सम नॉट वाला सही हो जाएगा, है ना, सिंपल। यदि एक सही हुआ तो दूसरा गलत हुआ, पहला गलत हुआ तो दूसरा सही हुआ, तो दोनों साथ में ना तो गलत हो सकता है और दोनों साथ में ना तो सही हो सकता है। Both can not be true और both can not be false. Simple contradictory समझ गए आप लोग। बाकी का भी देखने का प्रयास करते हैं, थोड़ा डिटेल में भी लिखा हुआ है तो वहां से समझने का प्रयास करते हैं। कॉन्ट्ररी देख लीजिए, नेक्स्ट है कॉन्ट्ररी। यहां पे देखिए जैसे कि एग्जाम्पल है चिल्ड्रेन या वाला एग्जाम्पल यहां पे दिया हुआ है। ऑल चिल्ड्रेन आर नटी, सारे के सारे बच्चे क्या है, नटखट है। ये स्टेटमेंट सही है, ऑल वाला सही है। और दूसरा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, नो चिल्ड्रेन आर नॉटी, है ना। अच्छा, यदि हम ये बोल दिए कि ऑल चिल्ड्रेन आर नॉटी तो नो चिल्ड्रेन आर नॉटी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। यदि ऑल वाला सही है तो नो वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कहीं कहीं पर डाउटफुल भी लिख देता है एग्जाम में, तो डाउटफुल भी आप मान सकते हैं, है ना। तो ये भी चीज़ याद रखिएगा, क्वेश्चन जिस हिसाब से पूछा गया उस हिसाब से आप उसको समझिए। नॉर्मली यदि समझने का प्रयास करें हम तो क्या हो जाएगा, यदि ऑल वाला सही होगा ना तो नो वाला गलत हो जाएगा। केला वाला एग्जाम्पल है, बोलेंगे सारे केले पके हुए हैं, इसको सही मान लिए, और दूसरा में बोल रहे हैं कुछ कोई केला पका हुआ नहीं है, क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, है ना। क्योंकि ऑल वाला सही है तो नो वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा कॉन्ट्ररी में, both can not be true. अच्छा, यदि इस तरह से आप बोलिए कि सारा केला पका हुआ है, ये स्टेटमेंट गलत है, तो कोई भी केला पका हुआ नहीं है, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। बोथ कैन नॉट बी, यहां पे ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, सॉरी ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर हम ये बोले कि सारा केला पका हुआ है, ये स्टेटमेंट गलत है, तो कोई भी केला पका हुआ नहीं है, ये भी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, both can not be true but both can be false. दोनों सही तो नहीं हो सकता साथ में, लेकिन गलत हो सकता है। ठीक, यहाँ लिखा हुआ है both statement can not be true at the same time but both statement can be false at the same time, है ना। कुछ कुछ चीजें याद भी रखनी पड़ेगी आप लोगों को। नेक्स्ट है कॉन्ट्राडिक्टरी, जो कि हम समझा चुके हैं। उसके बाद आते हैं हम लोग सब कंट्ररी पे। सब कंट्ररी में क्या क्या चीजें हो जाएगी, यहाँ पे देखिए सब कंट्ररी में रिलेशन कैसे होता है। नीचे जो रिलेशन आप लोगों को दिख रहा था आई और सम का, सम नॉट का, है ना। आई मतलब क्या होता है, सम होता है, और ओ मतलब क्या होता है, सम नॉट होता है। तो आई और ओ का जो रिलेशन था वो क्या था, सब कॉन्ट्ररी में था, सम और सम नॉट का। एग्जाम्पल देखते हैं, सम चिल्ड्रेन आर नॉटी, और ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। बोलेंगे कुछ बच्चे जो है ना नटखट है, है ना। और दूसरा स्टेटमेंट बोल रहे हैं कुछ बच्चे नटखट नहीं है। अच्छा, कुछ बच्चे नटखट है, ये स्टेटमेंट यदि सही होगा तो कुछ बच्चे नटखट नहीं है, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा, है ना, डाउटफुल हो जाएगा। हो सकता है कि, अ, कुछ बच्चे नटखट नहीं हो, हो सकता है हो, तो ये भी क्या हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा। या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं जो सही होगा, है ना, दोनों सही हो सकता है। जैसे क्वेश्चन पूछ रहा है ना उसी हिसाब से बनाएंगे, तो दोनों साथ में सही हो सकता है। बोलेंगे कुछ बच्चे नटखट है और बोलेंगे कुछ बच्चे नटखट नहीं है, दोनों सही है, दोनों सही हो सकता है, लेकिन दूसरा को डाउटफुल भी मान सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट, इस तरह से समझिए कि कुछ बच्चे नटखट हैं, ये स्टेटमेंट गलत है, और कुछ बच्चे नटखट नहीं हैं, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोनों साथ में सही तो हो सकता है, लेकिन दोनों साथ में गलत नहीं हो सकता है। बस इतनी सी बात याद रखनी है। Both the statement cannot be false at the same time, but both the statement can be true at the same time. Next, subalternation. Subalternation क्या होता है, दो रिलेशन इसमें हो जाएगा, ऑल और सम का, और साथ में नो और सम नॉट का, दो रिलेशन यहाँ पे हो जाता है। देख लीजिए, दोनों रिलेशन को देखने का प्रयास करते हैं। ऑल चिल्ड्रेन आर नॉटी, सारे बच्चे नटखट है, और दूसरा स्टेटमेंट बोल रहे हैं सम चिल्ड्रेन आर नॉटी, कुछ बच्चे नटखट है। तो यदि ऑल वाला सही होगा ना तो सम वाला भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। लेकिन यदि ऑल वाला गलत होगा तो सम वाला क्या हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा, है ना, डाउटफुल हो जाएगा। तो ये चीजें हो जाएगी। Both can be true but both can be false also, दोनों साथ में गलत भी हो सकता है। यदि ऑल वाला गलत है तो सम वाला भी क्या हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा, गलत भी हो सकता है। अब यहां पे देखिए इस तरह से दो रिलेशन यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे, ऊपर से नीचे जाएगा तब और नीचे से ऊपर जाएगा तब। यदि ऑल से सम की तरफ आ रहे हैं तब भी रिलेशन देखेंगे और सम से ऑल की तरफ जा रहे हैं तब भी रिलेशन देखेंगे, है ना। यदि हम ये बोल दिए कि ऑल चिल्ड्रन आर नॉटी, ये स्टेटमेंट सही है, और सम चिल्ड्रन आर नॉटी, ये भी स्टेटमेंट सही होगा, लेकिन यदि सम से हम ऑल की तरफ जाएंगे तो रिलेशन थोड़ा अलग हो जाएगा। बोलेंगे कुछ बच्चे नटखट है, और इससे हम ऑल की तरफ जा रहे हैं, सारे बच्चे नटखट है, तो कुछ से यदि हम ऑल की तरफ जा रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, डाउटफुल हो जाएगा, है ना, क्योंकि कुछ बच्चे नटखट है, है ना, इसको सही माने हैं, तो सारे बच्चे नटखट है, इसको तो डायरेक्ट सही नहीं ना मान सकते हैं। समझ में आ रही बात, डाउटफुल हो जाएगा। लेकिन यदि हम ये बोल दिए कि कुछ बच्चे नटखट नहीं है, कुछ बच्चे नटखट है, ये स्टेटमेंट गलत मान लिए हम, तो सारे बच्चे नटखट है, ये भी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगा। ठीक, याद रखना इस बात को। बस इतनी सी बात हम लोगों को समझनी थी। नेक्स्ट आते हैं और यहाँ पे हम लोग समझने का प्रयास करेंगे स्कूल ऑफ थॉट्स। इसको बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन यहाँ से काफ़ी सारे पूछ लिए जाते हैं और बहुत आसान है समझना इसको, है ना। स्कूल ऑफ थॉट्स को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। चलिए, यहाँ पे स्कूल ऑफ थॉट्स की बात करें हम लोग, दो भागों में बांटा गया है स्कूल ऑफ थॉट्स को, ऑर्थोडॉक्स और हेट्रोडॉक्स। कहीं ना कहीं यदि हम लोग देखने का प्रयास करें तो हेट्रोडॉक्स में बुद्धिज्म आता है और एक होता है अनऑर्थोडॉक्स, यानी कि पूरा का पूरा जो वेदों को बिल्कुल नहीं मानता है, तो उसको जैनिज्म और चार्वाक जो है ना पूरा का पूरा अनऑर्थोडॉक्स में आता है। लेकिन बुद्धिज्म जो है ना वो वेदों को नहीं मानता है तो नकारता भी नहीं है, इसीलिए उसको हेट्रोडॉक्स में रखा गया है। लेकिन सिंपली आप दो भागों में डिवाइड करिए इसको, ऑर्थोडॉक्स और हेट्रोडॉक्स, आस्तिक और नास्तिक, है ना। जो वेदों को मानता है उसको आस्तिक कहते हैं और जो वेदों को नहीं मानता है उसको नास्तिक कहते हैं। आप, आपके माइंड में प्रश्न आया होगा, जब भगवान को मानते हैं तो उसको आस्तिक नास्तिक, ऐसी बात नहीं है। भगवान को मानने या ना मानने वाली बात नहीं है, बात है वेदों को मानने या ना मानने की, ठीक है। तो जो वेदों को मानते हैं उसको बोलते हैं ऑर्थोडॉक्स और जो वेदों को नहीं मानते हैं उसको बोलते हैं हेट्रोडॉक्स।
जो वेदों को मानते हैं उसमें कौन-कौन आएंगे? मीमांसा, वेदांता, सांख्या, योगा, न्याया और वैशेषिका, ये सारे आएंगे वेदों को मानने वाले में। दूसरा, जो वेदों को नहीं मानते हैं, बुद्धिज्म, जैनिज्म, चार्वाक। ठीक है, एक एक करके डिटेल में देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला है बुद्धिस्ट। बुद्धिस्ट को थोड़ा सा पढ़िए। यहाँ पे four noble truth are preached by Buddha are that the life is full of suffering, है ना। बुद्ध, बुद्धिस्ट में क्या कहा गया था, है ना, लॉर्ड बुद्धा ने क्या कहा था, लॉर्ड बुद्धा क्या बोले थे कि जो ये जीवन है वो दुख से भरा हुआ है, है ना, ये जीवन पूरा का पूरा दुखों से भरा हुआ है। That there is cause of this suffering is a, it is possible to stop suffering and there is a way of existence suffering. तो यहाँ पे यदि हम लोगों को दुख से क्या करना है, मुक्ति पाना है, स्टॉप करना है दुख को, तो क्या करना पड़ेगा, उसका उपाय ढूंढना पड़ेगा। यहाँ पे जो है ना वो आठ जो है ना वो रास्ता दिया गया है दुख से मुक्ति पाने का। देख लीजिए यहाँ पे एट फोल्ड पाथ, अष्टांगिक मार्ग भी कहते हैं इसको हम लोग, है ना, अष्टांगिक मार्ग। Buddha is a way to extinguish the suffering as right views, सही व्यूज, आपका जो देखने का जो नजरिया है ना वो सही होना चाहिए। राइट रिजॉल्व एस्पिरेशन, आपका जो एस्पिरेशन है, आप रिजॉल्व करने का जो तरीका है वो सही होना चाहिए। राइट स्पीच, बोलने का सही होना चाहिए आपका। राइट एक्शन, आप जो काम करें वो सही कर्म हो, आपका कर्म सही हो, है ना, आपका काम सही हो, आपका जीवन सही हो, लिवलीहुड, आप जो रह रहे हैं, जीवन यापन कर रहे हो वो सही तरीके से करें। आप जो प्रयास लगा रहे हैं वो प्रयास सही प्रयास लगाए, है ना, जैसे कि तैयारी कर रहे हैं आप लोग तो प्रयास आपका एफर्ट वो बिल्कुल जेन्युइन होना चाहिए। राइट माइंडफुलनेस, है ना, आपको जो सोचने समझने की शक्ति है, चारों तरफ आप देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं चीज़ों को, तो वो राइट माइंडफुलनेस होना चाहिए। और राइट कंसंट्रेशन, आपका जो ध्यान है वो सही होना चाहिए। ये आठ जो है ना वो अष्टांगिक मार्ग है, क्या करने का, दुखों से मुक्ति पाने का। तो ये लॉर्ड बुद्धा ने कहा था, है ना। नेक्स्ट आते हैं जैन फिलॉसफी पे, है ना। जैन फिलॉसफी में क्या कहा गया है, Jainism founded about the sixteen century BCE. Jainism जो फाउंड किया गया वो सिक्सटीन सेंचुरी बीसीई में फाउंड किया गया। वर्धमान महावीरा जी है, है ना, जिन्होंने फाउंड किया।
The twenty fourth in a succession of religious leaders known either as Tirthankaras saviour और as Jinas conquerors reject the idea of God as the creator of the world, but teaches, teaches the perfectibility of humanity. तो ये जो लोग हुए उन्होंने भगवान के, सब लोग क्या बोल रहे थे, भगवान ने सृष्टि को बनाया है, संसार की रचना की है, तो इस बात को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन सिखाया क्या, ह्यूमैनिटी सिखाई, मानवता सिखाई, है ना। To be accomplishment through the strictly moral and ascetic life. Central to the moral code of Jainism is the doctrine of ahimsa, non injury to all living beings. यानी कि किसी भी प्रकार की किसी को भी क्या करना है, दुख नहीं देना है, है ना, किसी जीव की हत्या नहीं करनी है, किसी भी प्रकार का जो है ना वो गलत काम नहीं करना है। तो ये सारी चीजें मानवता के बारे में बात की गई है। हर मानव को क्या रखो, सही तरीके से ध्यान रखो उसका, यानी कि जी-, जितनी भी है, जितनी भी जीव जंतु है, मानव है, सबको क्या रखो, सब, सबका ध्यान रखना है, है ना। मानवता की बात इसमें की गई है। There is also great emphasis on the vows, व्रत और वेरियस ऑर्डर्स, इस पे भी ध्यान दिया गया है इस पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग चार्वाक का सिद्धांत देखने की कोशिश करते हैं। चार्वाक का सिद्धांत जो दिया गया था, इसमें क्या कहा गया था, इसमें बस बात की गई थी आम जीवन का, हम आम जो मनुष्य है उसके बारे में इसमें फोकस किया गया है कि हम लोग जीवन जीते कैसे हैं, है ना। आम लोगों के लिए इसमें बात की गई है कि इसमें बहुत ज़्यादा फिलॉसफी को नहीं हमको समझना है, है ना, फंडामेंटल बात की गई है, है ना। आराम से न, खाओ पियो मौज करो, है ना, ये सारी चीज़ें इसमें की गई है। मोक्ष, निर्वाणा, इस सब की बात यहाँ पे नहीं की गई है। यहाँ पे बात किसमें की, किसकी की गई है, नॉर्मली आप आराम से, अ, जियो लाइफ, जीवन, अ, अ, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा वाली बात है, तो खाओ पियो ऐश करो। बहुत अच्छा सा इसमें एग्जाम्पल था, अगर लोन लेके भी जो है ना वो घी पीना पड़े तो पियो, लेकिन एकदम जिंदगी ना मिलेगी दोबारा वाली बात इसमें की गई है, है ना। लोकायता भी कहते हैं चार्वाका को, याद रखिएगा। Is a philosophical Indian school of materialistic who reject the notion of an offer world. Materialistic चीजों के प्रति काफी लगाव इसमें दिखाया गया है, है ना।
विलासिता का जीवन के बारे में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लगाव इसमें दिखाया गया है। नॉर्मली लोग क्या है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में चीज़ों को समझने का प्रयास नहीं ना करते हैं, बहुत ज़्यादा डेप्थ में उनको चाहिए भी नहीं, उनको बस चाहिए जो हाँ बिल्कुल कोई बता दे जो हाँ पैसे कैसे कमाएं, कैसे कार लें, है ना, बंगले लें, ये सारी चीज़ें मटेरियलिस्टिक चीज़ों के बारे में यहाँ पे ध्यान दिया गया है, है ना। जो हम बड़ा से बड़ा जो है ना गाड़ी ले लें, बहुत बड़ा घर ले लें, ये सारी चीज़ें हैं। ज्ञान की बात उसमें उतनी ज़्यादा नहीं की गई है, डेप्थ में जाने की कोशिश यहाँ पे नहीं की गई है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे सांख्या फिलोसफी के, फिलोसफी के बारे में जानते हैं, है ना। सांख्या फिलोसफी क्या होता है? Is one among the oldest school in India philosophy. ये बहुत ही पुराना है, है ना, philosophy. This is so because the basic tenet of Samkhya can be seen in Nyaya Vaisheshika. The basic जो चीज, अ, दी हुई है ना, वो न्याया, वैशेषिका, योगा, जैनिज्म और वेदांता में दी गई है, है ना। तो ये सारी चीजें हैं। The founder of Samkhya philosophy is Kapil, Kapil Muni है, इसके जो फाउंडर है कपिल मुनि, याद रखिएगा। और Samkhya Sutra, this is scripted widely known as Samkhya philosophy. There are two views on the origin of this school. दो व्यूज है इसके ओरिजिन के। सम आर बिलीव्ड, कुछ में विश्वास किया जाता है, और कुछ क्या होता है डिराइव होता है फ्रॉम द वर्ल्ड सांख्या। कुछ क्या होता है उससे जिस पे विश्वास किया जाता है उससे डिराइव होता है। Which means number as well right knowledge. यहाँ पे सही ज्ञान के बारे में बात की गई। सही ज्ञान क्या है, परफेक्ट नॉलेज क्या है, सही ज्ञान की प्राप्ति क्या होती है, इस पे यहाँ पे फोकस किया गया सांख्या फिलोसफी पे, ठीक है। तो यदि आप राइट नॉलेज की बात, नॉलेज तो हम लोग गेन कर रहे हैं, लेकिन सही नॉलेज गेन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, रियलिटी क्या है, है ना, जो भी चीजें हम लोग जान रहे हैं, समझ रहे हैं, उसके पीछे का क्या कारण है, उसके पीछे की क्या रियलिटी है, तो ये सारी चीजें हम लोग देखने का प्रयास करते हैं सांख्या फिलोसफी पे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग देखने का प्रयास करते हैं योगा फिलोसफी। सबसे पहले योगा फिलोसफी पतंजलि मुनि ने दिया था। आप लोग देखते हैं ना, पतंजलि का प्रोडक्ट सब आ रहा सारा का सारा। तो क्यों आ रहा है? क्योंकि पतंजलि मुनि ने दिया था योगा फिलोसफी को, इसीलिए, है ना। Patanjali Yoga Sutra is dedicated to soteriological aspect of yoga philosophy. Yoga philosophy similar to Buddhism, काफी बुद्धिज्म क्या से काफी ज्यादा क्या है, सिमिलर है। Believe that spiritual ignorance created suffering and minds us to the will of samsara.
साइकिल और ऑफ रिवर्थ पे काफ़ी ज़्यादा विश्वास किया गया है, है ना। इस फिलॉसफी में साइकिल ऑफ रिवर्थ पे काफ़ी विश्वास किया गया है। Suffering and minds to us will of samsara, यानी कि हम ये जीवन क्या है, ये जीवन एक चल रहा है, एक पहिया की तरह चल रहा है, है ना। संसार में आते हैं लोग, फिर बड़े होते हैं, फिर मृत्यु होती है, फिर आत्मा क्या है, अजर अमर है, आत्मा एक दूसरे से, एक से दूसरे शरीर में जाता है और जीवन चलता रहता है, साइकिल ऑफ रिवर्स चलता रहता है। The removal of our ignorance can take many different paths and technique in yoga. Still in the central of philosophy teaching of yoga revolve around the practice of mental discriminant, detachment, है ना। यानी कि इसीलिए क्या है, शरीर से मोह नहीं करना है, मेंटल डिस्क्रिमेंट की बात हो रही है, डिटैचमेंट का। बहुत ज़्यादा हमको मोह नहीं करना है एक दूसरे से, क्योंकि संसार ऐसे ही चल रहा है, मोह के बंधन में नहीं बंधना है। The main philosophy of yoga is simple, mind, body and spirit are all in one and cannot be clearly separated. सब क्या है, सब एक ही है, इसको सेपरेट नहीं किया जा सकता। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बात की गई है किसके, किसमें, योगा फिलॉसफी में। नेक्स्ट है वैशेषिका फिलॉसफी। ये दिया था कन्नाड़ कश्यप ऋषि जी ने दिए थे इसको, याद रखिएगा, Sanskrit philosopher. Expounded is, uh, its theory and it's is credit, mm, credited with founding the school. The Vaisesika system hold that smallest individual indestructible part of the world is atom. तो जो स्मॉल है ना, सबसे छोटा जो इंडिविजुअल इंडिस्ट्रक्टिबल पार्ट है वो क्या है, एटम है, एन एटम, अणु, अणु जिसको बोलते हैं। All physical thing are combination of the atom of earth. तो जितनी भी सारी चीजें दिख रही है हमको संसार में, वो क्या है, एटम से ही बना है। तो सबसे छोटा क्या है, एटम है। ये बात बताई गई थी किसमें, वैशेषिका फिलॉसफी में, है ना। और ये जो पूरा संसार बना है ना, वो एटम से ही बना है, ठीक है। All physical things are combination of the atom of earth, water, fire and air. Inactive and motionless in themselves, the atom are put into motion by God's will through the unseen forces of moral merit and demerit. तो यहाँ पे बात क्या की गई है, इतनी भी सारी चीजें हैं, वाटर है, फायर है, एयर है, सब कुछ किससे बना है, एटम से बना है, है ना। एक मोशनलेस, इनएक्टिव और मोशनलेस है, है ना। तो atom are put into motion by God's will. तो गॉड्स जैसे भगवान जैसे करेंगे वैसे ही एटम क्या किया है, सब कुछ में मोशन ला दिया है। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई है वैशेषिका फिलॉसफी में।
न्याय फिलॉसफी में बात क्या की गई है? Nyaya philosophy is the base on which the higher philosophies of India has been built. Nyaya philosophy एक क्या बना है? आधार बना है। न्याय फिलोसफी क्या है? एक आधार है, जिस आधारशिला पे बाकी की जितनी भी फिलोसफीज है, फिलोसफीज है, वो सारा का सारा बना है, सारा बिल्ट हुआ है। तो सबसे पहला कौन सा फिलोसफी? न्याय फिलोसफी। सारा फिलोसफी किस पे बना है? तो न्याय फिलोसफी पे बना है, याद रखना बात को। इसको दिया गया था किसके द्वारा? अक्षपाद गौतम ऋषि के द्वारा। Who compose the Nyaya Sutras. It says that all our suffering are due to our ignorance. जितने भी दुख होते हैं ना, सफरिंग होते हैं ना, वो इग्नोरेंस के कारण होते हैं। हम क्या करते हैं? इग्नोर करते हैं चीजों को, नहीं कर लेंगे ना, ठीक है ना, हो जाएगा ना। Overcome them, acquiring right knowledge is very important. उसको ओवरकम करना, राइट नॉलेज को क्या करना, अक्वायर करना, ये काफी ज्यादा क्या होता है, महत्वपूर्ण होता है। The Nyaya school holds that there are four valid means of knowledge. Nyaya school में क्या कहा गया है? चार जो है ना वो वैलिड मीन्स है नॉलेज का, प्रत्यक्ष, अनुमाना, उपमाना और शब्दा, यानी कि परसेप्शन, इन्फ्रेंस, कंपैरिजन और वर्ड, यानी कि वर्बल टेस्टिमनी। ये चार क्या है? वैलिड है। बाकी क्या है? इनवैलिड है। Invalid knowledge involves memory, doubt, error and hypothetical argument. The Nyaya theory of causation of defines a cause as an unconditional and invariable antecedent on effect, है ना। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई है न्याय फिलॉसफी में। नेक्स्ट है मीमांसा। मीमांसा क्या होता है? Mimamsa is concerned with the earlier parts of the Vedas called Karmakand. Karmakand से जुड़ा हुआ है Mimamsa. It is also refers to a Purva Mimamsa और कर्म मीमांसा, है ना। तो दो भागों में इसको बांट दिया गया, पूर्व मीमांसा और कर्म मीमांसा में भी बांटा गया है। यहाँ पे देख लीजिए स्टडी ऑफ एक्शन। कर्म मीमांसा मतलब क्या होता है? स्टडी ऑफ एक्शन। आप जो कर्म कर रहे हैं, आप जो कर्तव्य कर रहे हैं ना, मतलब तुम्हारा कर्म क्या है। विद्यार्थी का कर्म होता है पढ़ाई करना। तो एक हो गया पूर्व मीमांसा जो प्रायर स्टडी है, दूसरा है कर्म मीमांसा, आपका कर्म क्या है, आप अपने कर्म को करो, है ना, ये चीजें हो जाती है। Vedanta which deal with the later portion of the Vedic literature called the Upanishad is called Uttar Mimamsa. यानी कि वेदांता जो कि डील करता है, है ना, जो कि डील करता है साथ में later portion of the Vedic literature, उसको क्या किया गया? उपनिषद। उपनिषद मतलब क्या हो गया? वेदों का जो निचोड़ है ना, कॉग्निटिव पार्ट है, है ना, वेदांता, वेद का जहां पे अंत होता है उसको वेदांता कहते हैं। तो उसका जो समराइज है, है ना, जिसमें कॉग्निटिव पार्ट, जिसमें सारी ज्ञान वाली बातें लिखी गई, उसको उपनिषद कहेंगे या फिर वेदांता कहेंगे। उसी को क्या बोलेंगे? उत्तर मीमांसा। ठीक, पोस्टेरियर स्टडी। और ज्ञान मीमांसा मतलब क्या? स्टडी ऑफ नॉलेज। आप क्या कर रहे हैं? स्टडी ऑफ नॉलेज कर रहे हैं, यानी कि नॉलेज की स्टडी कर रहे हैं। तो यहाँ पे वैदिक लिटरेचर उपनिषद को क्या क्या कहा गया है? एक तो पोस्टेरियर स्टडी कहा गया है, दूसरा स्टडी ऑफ नॉलेज कहा गया। इसको दो भागों में बांट दिया गया है, है ना। The aim of Mimamsa is to give rules for the interpretation of Vedas. Mimamsa का जो क्या है, एम है, लक्ष्य है, वो इंटरप्रेट करना किसको? वेदा को। The earliest scripture of Hinduism as to provide a philosophical justification for the observance of Vedic ritual. अब देखिए वेदों में बहुत सारी बातें लिखी गई है, उसको क्या किया जाता है? इंटरप्रेट किया जाता है, यानी कि सामान्य लोगों की भाषा में, भाषा में समझा जाता है। उपनिषद में बहुत सारी चीज़ों को उल्लेख किया जाता है, है ना। तो वेदों को बातों को समझना, मीमांसा का उद्देश्य क्या था? वेद में जो चीजें दी गई, दी गई है उसको सही तरीके से समझना, ये क्या था? मीमांसा का उद्देश्य था, उसको इंटरप्रेट करना। जो भी स्क्रिप्चर है, जो भी नॉलेज है, उसको आप सही तरह से समझ जाएंगे तो फिर आगे बहुत अच्छे से उसका जस्टिफिकेशन दे पाएंगे। तो ये सारी चीजें हो जाती है। नेक्स्ट है वेदांता। वेदांता के बारे में बताए हैं, जहां वेदों का अंत होता है उसको वेदांता कहते हैं, है ना। Vedanta one of the six system darshan of Indian philosophy. यानी कि वेद का अंत मतलब कहने का मतलब क्या है, वेद का जो समराइजेशन है, नहीं बोलते पूरा बुक है उसका समराइज होता है एक, जिसमें सारी अच्छी बातें लिखी गई है, मतलब सिर्फ ज्ञान वाली बातें लिखी गई है, है ना। वेदों में बहुत कुछ है, लेकिन जो मेन जो नॉलेजेबल थिंग है ना, कंक्लूजन उसका जो निकला है ना, वो किसमें निकला है? समराइजेशन जो हुआ है वो किसमें हुआ है? वेदांता में हुआ। कंक्लूजन है बिल्कुल। वेदांता मीन्स क्या? संस्कृत द कंक्लूजन, अंत, इसलिए वेदांत कहा गया, वेदों का अंत। The earliest sacred literature of India, it applies to the Upanishad. इसको अप्लाई किया गया क्या? उपनिषद में। Which were elaboration of the Vedas and the school of arose out of the study of the Upanishad, Mimamsa. तो ये वेद, वेदों की बात हो गई, वेदांता की बात हो गई, ठीक है। अब यहां पे देख लीजिए कौन-कौन वैलिड सोर्स है नॉलेज के और कौन-कौन इनवैलिड, यानी कि न्याय में क्या कहा गया है, सांख्या में क्या कहा गया, सब में देख लीजिए। देखिए न्याय में कहा, कहा क्या कहा गया है, चार वैलिड मीन्स है नॉलेज के, कौन कौन सा? प्रत्यक्षा, अनुमाना, उपमाना और शब्दा। ये चार क्या है? वैलिड सोर्स है नॉलेज के, है ना। ये कहा गया है किसमें? न्याय फिलॉसफी में। उसके बाद सांख्या फिलॉसफी की बात करें तो एक्सेप्ट थ्री ऑफ सिक्स प्रमाणा, इसमें सिक्स थ्री को ही क्या किया, किया गया, एक्सेप्ट किया गया। कौन कौन सा? प्रत्यक्षा, अनुमाना और शब्दा। बस तीन को जो है ना एक्सेप्ट किया किसने? सांख्या फिलॉसफी ने।
जैसे कि योगा, योगा ने भी किया है, है ना। योगा और सांख्य दोनों ने क्या, क्या किया है, तीन जो है ना वो प्रमाणाज को एक्सेप्ट किया है, बोला है बस यही तीन है जिसको एक्सेप्ट किया जा सके, जिसको जो प्रूफ है। जैन फिलोसफी में क्या, क्या कहा गया है, यहाँ पे कितने को एक्सेप्ट किया गया है, तो यहाँ पे देख लीजिए accept three reliable means of knowledge, यहाँ पे भी तीन को एक्सेप्ट किया गया। कौन कौन सा, प्रत्यक्ष, अनुमाना और शब्द, यानी कि परसेप्शन, इन्फ्लुएंस और वर्बल टेस्टिमनी। उसके बाद वैशेषिका में कितने को एक्सेप्ट किया गया, Vaisheshika philosophy only two accept, only प्रत्यक्ष एंड अनुमाना, है ना। बस वैशेषिका फिलोसफी में बस प्रत्यक्ष और अनुमाना को वैलिड माना गया, बस इसी को एक्सेप्ट किया गया। बुद्धिस्ट ने क्या किया, कितने को एक्सेप्ट किया, बस दो प्रमाणा को एक्सेप्ट किया, कौन कौन सा, प्रत्यक्ष और अनुमाना, परसेप्शन और इन्फ्लुएंस को। और चार्वाका में कितने को एक्सेप्ट किया गया, बस परसेप्शन को, only valid source of knowledge is perception by Charvaka. ठीक है, इस बातों को ध्यान रखिएगा। और मीमांसा और वेदांता के बारे में कुछ कुछ बातें दी गई है, उसको देख लेते हैं। The accepted number of pramana varies according to the philosophical system of school. The exegetic system of Mimamsa accept, accept 5, whereas Vedanta as whole purpose 3. तो मीमांसा में कितना एक्सेप्ट किया गया, 5 को, लेकिन वेदांता में कितने को एक्सेप्ट किया गया, बस 3 को। 3 principle of means of knowledge are perception, inference और वर्ड। ठीक है, चलिए ये पार्ट बी था logical reasoning का, और पूरा का पूरा logical reasoning इस पार्ट ए और पार्ट बी में क्या होगा, हो गया है, कंप्लीट हो गया है। ठीक है, तो बड़े अच्छे से आप लोग जो है ना वो देखिए, समझिए, और उसके बाद जो है ना बिल्कुल कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा ये दोनों पार्ट को देखने के बाद, क्योंकि पूरा का पूरा कवर करने का प्रयास किए हम, कुछ भी छोड़ने का प्रयास नहीं किए, कुछ भी नहीं छोड़े हैं। तो कुछ भी दिक्कत होगी फिर भी किसी भी टर्म को समझने में तो बताइएगा, अलग से उसको हम लेकर के भी आ सकते हैं। ठीक है, ओके, चलिए, थैंक यू. ओके, ठीक है, फिर धन्यवाद। और वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।